पजार में महंगी से महंगी सबजियां तो आपने बहुत देखे होगी और बहुत महंगी सबजियां आपने खाई भी होगी आपने बिना मोसम की गोबी मटर मुली आदी भले ही महंगे दामों पर खरीदी हो आज हम बताने जा रहे हैं उस सबजी के बारे में जो आती है बारिश के मौसम में और रेट ऐसे की सुनकर होशवाक्ता हो जाएं कौन सी आई ये सबजी आई ये जानते हैं जनाव ये है राजस्थानी खुंबी जिसे खुंब खुंबी और छत्रक मश्रूम आदी के नाम से जाना जाता है वैसे ये 300 जादा किस्मों के होती है परन्तु बटन मश्रूम धींगरी दूदिया जैसी किस्में खाई जा सकती है इनी में से एक है खुंबी जो अधिकांश राजस्तान में उत्पन होती है और वहे भी बारिश के दिनों में पोशक तत्वों की बात करें तो यह एंटि ऑक्सिडेंट होती है यह विटामिन डी का अच्छा सरोत है इसमें बहुत कम मत्रा में कार्वो हेड्रेट्स होते हैं जिससे वजन और शुगर लेवल बिल्कुल नहीं बढ़ता यह तो थे कुछ फाइदे परंतु यह तब ही मिलेंगे जब इसे खाया जाए परंतु दिनों दिन बढ़ते रेट इसकी मांग को कम करते जा रहे हैं कभी 500 रुपे किलो मिलने वाली मिश्रूम अब 600 रुपे किलो तक पहुँच चुकी है बजार के हाल की बात करें तो अब कोई कोई ही यहां मश्रूम बेचता दिखेगा क्योंकि गरहाक रेट तो पूछते हैं परंतु खरीदता कोई कोई है सूर्थगर से यहां खुंबी बेचने वाले भी परचान है वे कहते कि उनको यहां लगता था कि एक किलो लोग खुंबी खरीद कर ले जाएंगे परंतु अबोहर के लोग 250 ग्राम से ज़्यादा खरीदते ही नहीं और इससे ज़्यादा खरीदने वाला कोई विरला ही दिखता है जिसके कारण उन्हें लगता है कि इस बार अबोहर आ गए अगली बार भी अबोहर नहीं आई कि ना किया थाटा गर्णापाला से कड़ा पेंड़ पेंड़ा एक नंबर जिए फार नंबर फीक है ए तुस्य कुंभी कि तो लेगा आने हो फिर असी लेगा ने जिनविका ने साधिश्वेट रूग अजू जावले साधिश्वाले साधिश्वार चीक है तो अब और किस कि मी आने हो बांदी किन्ने तंन हो गया यह बैसाब आज जी आया वह यह दोट्रिया कि कारण की दूक लेंदे लूक है कि पिछिखें के लोगिं जाता है जाधा नहीं लगधा यह खरी नहीं पाईय पाईया लहागी जान देए पाईया पाईया लेकी जान देए तहीं